तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है UP academy for civil services में। जैसा कि मैंने कहा था और मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था कि यूपी पीसीएस 2023 में भी जो प्रश्न आए हैं पॉलिटी के, वो सब यहाँ से डायरेक्टली आए हुए हैं और मैं आपको लगातार दिखा भी रहा हूँ। आप देख रहे हैं पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया चार प्रश्न सिर्फ एक वीडियो से, एक पचास क्वेश्चन के एक पीडीएफ से पचास क्वेश्चन मैंने लास्ट वाले में बताया, उससे सिर्फ कितने प्रश्न, चार प्रश्न आ जा रहे हैं। तो अगर आप मेरी बात नहीं मान रहे हैं तो आप बिल्कुल मत मानिए, लेकिन अगर आप मेरी बात मान रहे होते तो आपका यूपी पीसीएस 2023 पक्का निकल जाता। तो चलिए शुरुआत करते हैं, अभी नहीं माना अब मान लीजिए। चलिए कौन सा अनुच्छेद, यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, अब ये सीधे ढाई सौ पे रुकेगा। कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की बात करता है, आर्टिकल 280, ये भी 2023 पीसीएस में आया है। सामने सामने मैं बता दूं तो किसी को कोई अगर डाउट हो तो मुझसे क्लियर कर सकता है, ये 2023 पीसीएस का प्रश्न है यही, ठीक है। भले एक ऑप्शन में आए, भले इसी की वजह से सही हो जाए प्रश्न, लेकिन प्रश्न यही आया। कौन से छठी अनुसूची का प्रावधान कहाँ पर लागू होता है, त्रिपुरा पर लागू होता है, ठीक है। असम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, चार राज्यों पर लागू होता है, याद रखिएगा। अगला क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट है। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति 127 आर्टिकल, लोकसभा के अध्यक्ष तिरानवे, संसद के दोनों का दोनों सदनों का कार्यकाल तिरासी में कहा जाता है, राष्ट्रपति द्वारा दोनों सदनों का विशेष संबोधन छियासी, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला आ जाइए, कौन सा अनुच्छेद मत बराबर होने की दशा में अध्यक्ष को, अब इस टाइप के प्रश्न जरूर आएंगे, याद रखिए। जब दोनों, मतलब मान लिया किसी चीज़ पे मत चल रहा है, किसी पे क्या है वो वोटिंग चल रही है, दोनों बराबर आ गए, तो अब अध्यक्ष जो है अपना जो निर्णायक वोट देगा वो होगा आर्टिकल एक सौ के तहत। ये एक बड़ा ज़रूरी है, आपसे ये गलती नहीं होनी चाहिए। और मेरी बात का विश्वास करिए, अनुच्छेद से प्रश्न इतने आएंगे कि आप सोच नहीं पाएंगे, चार पांच प्रश्न आएंगे और आपका गलत नहीं होना चाहिए। समानता का अधिकार चौदह से अठारह, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता का पच्चीस से अट्ठाईस और स्वतंत्रता का है उनतीस से तीस। अगला आ जाइए, अनुच्छेद इक्यावन क्या करता है, मौलिक कर्तव्य। एक सौ चौवन क्या करता है, कार्यपालिकी शक्ति, एक सौ राज्य की कार्यपालिका शक्ति, राज्य का महाधिवक्ता एक सौ पैंसठ। भारत के किस भाग में संघ राज्य संबंध की बात कर रहा है, भारत के ग्यारहवें उसमें कर रखा है, ठीक है। संघ राज्यों का संबंध ग्यारहवें में है, ठीक है। अब आप जब यूपी पीसीएस 2023 का पेपर देखेंगे तो आप पा रहे होंगे सब प्रश्न हुआ यही है भाई और कुछ नहीं है, अब क्या बोल दूं मैं। बहत्तर में क्षमादान की शक्ति है राष्ट्रपति के पास। कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग का प्रावधान करता है, तीन सौ चौबीस करता है। अगला कौन से अनुच्छेद में राज्य निर्वाचन आयोग की घटना वो है, तो दो सौ तिरालीस के। आपकी जानकारी के लिए राज्य निर्वाचन आयोग का प्रश्न आया था दो हज़ार तेईस पीसीएस में प्रीलिम्स में। किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने के लिए राज्य संसद के, याद रखिए दो सौ तिरपन के आधार पर, फिर से अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने के लिए दो सौ तिरपन, ठीक है। न्यायपालिका याद रखिए, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है। ग्राम पंचायतों का गठन आर्टिकल चालीस, ठीक है। अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के लिए शैक्षिक संस्थान छियालीस में, ठीक है। न्यायपालिका और उसका पृथक्करण आर्टिकल पचास। अगला आ जाइए, यहाँ देख लीजिए शपथ का ये प्रश्न फिर से आप समझिए, यही प्रश्न है यूपी पीसीएस का, बार बार घुमा फिरा के यहाँ पूछ रहा है और यूपी पीसीएस दो हज़ार तेईस में आया था, ठीक है। अगला मैं तुरंत देर नहीं करता हूँ, ये आपको पता है तीसरी अनुसूची शपथ है, सातवीं है विधायी सूचियाँ, आठवीं है भाषाएं, पहली अनुसूची है राद्रम की, यही प्रश्न दो हज़ार तेईस का है, ठीक है।
अभी भी किसी को ना समझ में आए तो आप कुछ भी करिए, ठीक है। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए राज्य में सीटों का बंटवारा दूसरी में नहीं है, ठीक है। और आ जाइए, एक विधि विषय के रूप में सम्मिलित है समवर्ती सूची। भारतीय संघ सूची में कुल कितने विषय हैं? तो याद रखिए वर्तमान में सौ हैं, पहले सत्तानवे थे। सौ इकसठ बावन, सौ इकसठ बावन इस समय। कौन सा अनुच्छेद संसद को नागरिकता के आधार, नागरिकता को नियमित रेगुलेट करने की शक्ति देता है? आर्टिकल ग्यारह। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद शब्द को किस अनुच्छेद के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन, चौदह और सोलह। अगला आ जाइए, मानव के, ये एक इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। दो हैं, एक है बलात् श्रम, एक है बाल श्रम। आर्टिकल तेईस कहता है बलात् श्रम के बारे में, आर्टिकल चौबीस कहता है बाल श्रम के बारे में। बलात् का मतलब किसी आदमी का क्या करना, बेच देना उठा के, ठीक है। ये देखिए मानव के दुर्व्यापार, अरे आदमी को उठा के बेच देना। संविधान का छुआछूत उन्मूलन किससे संबंधित है? आर्टिकल सत्रह से संबंधित है, अस्पृश्यता से, ठीक है। संविधान के आर्टिकल इक्कीस में क्या नहीं आता? मृत्युदंड नहीं आता, याद रखिए। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पच्चीस का संबंध किससे है? धर्म की स्वतंत्रता से। अपने विरुद्ध आप गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा, ये आर्टिकल बीस इक्कीस कहता है। अब आपकी जानकारी के लिए आर्टिकल बीस इक्कीस ही ऐसा है जो कि किसी भी स्थिति में ख़त्म नहीं किया जा सकता, चाहे कैसी भी स्थिति आ जाए, ठीक है। अपराधों के संबंध में दोषी सिद्ध किए जाने के, अब देखिए ये जो आर्टिकल बीस है अपराधों के संबंध में दोषी सिद्ध किए जाने पे, इसी में यूपी पीसीएस दो हज़ार तेईस ने प्रश्न पूछा था, यही चार ऑप्शन रखे थे। क्या किसी अपराध के लिए दो अपने होन अपने खिलाफ नहीं किया जा सकता, किसी व्यक्ति को एक अपराध के लिए, ये आपको दो हज़ार तेईस पीसीएस का प्रश्न दिखा रहा हूँ, तीन ऑप्शन आए थे, यही तीन ऑप्शन में से ऑप्शन सही है गलत करना था दो हज़ार तेईस पीसीएस में। तो अगर आपको लग रहा हो बहुत टफ पेपर होता है, ऐसा नहीं है, आपने कभी ध्यान नहीं दिया या मेरी बातों पे ध्यान नहीं दिया, अब ध्यान दे लीजिएगा। आर्टिकल तीस क्या कहता है? यह व्यवस्था सभी अल्पसंख्यकों को अपनी शिक्षण संस्थाओं की स्थापना करने का अधिकार। कौन सा अनुच्छेद? बच्चों के विद्युत शोषण का अधिकार, आर्टिकल चौबीस मैंने बोला ना। आर्टिकल तेईस है बलात् श्रम, आर्टिकल चौबीस है बाल श्रम। अगला आ जाइए, कौन सा न्यायिक पुनरीक्षण, न्यायिक पुनरावलोकन जो है याद रखिएगा, जुडिशियल रिव्यू है आर्टिकल एक सौ सैंतीस के तहत। अगला आर्टिकल चालीस क्या कहता है? आर्टिकल चालीस कहता है पंचायत का गठन, ठीक है। काम करने का अधिकार इकतालीस, समान नागरिक संहिता चौवालीस। कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? आर्टिकल इक्यावन जो है वो विदेश नीति से संबंधित है। किस अनुच्छेद के तहत भारत को अध्यादेश, राष्ट्रपति भारत का अध्यादेश जारी करता है? एक सौ तेईस, दो सौ तेरह, एक सौ तेईस के तहत राष्ट्रपति, दो सौ तेरह के तहत राज्यपाल, ठीक है। और अगला आ जाइए, कौन सा भारतीय संविधान के सदस्यों के विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों का निर्धारण करता है? आर्टिकल एक सौ पाँच, याद रखिए, ठीक। अगला, भारत में सुधारात्मक या सुधारात्मक क्यूरेटिव पिटीशन की बात 142 के तहत की जाती है, ठीक है। और ये आलोक हुर्रा केस में पहली बार, अब हो सकता है ये आ जाए, हो सकता है वो आ जाए, कुछ भी आ जाए, ठीक है। विधानसभा के सृजन हेतु संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित प्रक्रिया को अपनाया गया है? एक सौ उनहत्तर में विधानसभा के सृजन की बात की गई। संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है राज्य सूचियों, राज्य सूची के विषयों पर संसद की विधायी शक्तियों से, ठीक है।
इसमें किसको अधिकार है? राज्यसभा को ज़्यादा अधिकार है। संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में पढ़ेगा? 350 का के आ, क, ठीक है। भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान का यहाँ देख लीजिए नियंत्रक एवं महालेखा परिषद, ये आपको पता ही है पूरा का पूरा, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। देख लीजिए वित्त आयोग 280 के तहत। अब आप देख पाएंगे तो आपको यही संघ लोक सेवा आयोग 315, वित्त आयोग 280, भारत का नियंत्रण महालेखा परिषद दो एक सौ अड़तालीस और प्रशासनिक अधिकरण क्या हो गया 323 ए। तो ये तो हुआ 150 प्रश्न, ठीक है। ऐसे छोटे-छोटे मैं बहुत सारी वीडियो बना रहा हूँ, मैं बड़ी वीडियो इसलिए नहीं बना पाता हूँ, मेरी बात समझिए। अब ये एक पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, ठीक। Thank you so much.